क्या नीतीश कुमार को इस्तीफा देना चाहिए? अगर हाँ तो क्यों और नहीं तो क्यों? थोड़ा गंभीरता से इस पर विचार करना है। वहीं बीजेपी कार्यकर्ताओं द्वारा विधानसभा के बाहर धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। बोला जा रहा है कि नीतीश कुमार इस्तीफा दो। कारण यही है कि नीतीश कुमार ने विधानसभा के अंदर अशब्द भाषा की यूज किया है। एक मुखिया के द्वारा ऐसा भाषा का प्रयोग नहीं करना चाहिए, यही बीजेपी का कहना है और पूरे बिहार वासियों को कहना है। लेकिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इस्तीफा दे देते हैं तो जो उसने भाषा का यूज किया है क्या वापस हो जाएगा? जो भी भाषा का प्रयोग किए हैं बहुत ही निंदनीय है। एक बिहार के मुखिया द्वारा ऐसा बात कहना कहीं से उचित नहीं है। पूरा बिहार में ही नहीं, भारत में वीडियो क्लिप वायरल हो रहा है। खैर, नीतीश कुमार ने अपनी भाषा पर शर्मिंदा है, माफ़ी भी मांगी, लेकिन माफ़ी मांगने से शब्द वापस नहीं आ सकता है, लेकिन इस्तीफा दे देने से भी शब्द वापस नहीं आ सकता है। आप लोग सोचिए, बीजेपी कार्यकर्ताओं ने और बिहार की जनता भी आक्रोश में दिख रही है। यही नीतीश कुमार जी हैं, समस्या आने पर इस्तीफा दिए थे, जीतन राम मांझी को मुख्यमंत्री बनाए थे, लेकिन आज जीतन राम मांझी एनडीए के हिस्सा हैं। जो भी हो, नीतीश कुमार अमर्यादित भाषा को प्रयोग करके फंस गए हैं। कोई बोल रहा है कि उम्र का प्रभाव पड़ रहा है, तो कोई बोल रहा है कि पावर का घमंड है, कोई कोई तो ये भी बोल रहा है कि लालू के साथ रह के इनकी बुद्धि भी लालू के जैसे होते जा रहा है। जेडीयू कार्यकर्ताओं ने बताया कि जो अच्छी बात है उस पर बात नहीं हो रही है, जो दो सेकंड की गलतियां है उसको काट के वायरल किया जा रहा है। बिहार के हित में पचहत्तर परसेंट आरक्षण के बिल पास हुआ, उस पर चर्चा नहीं हो रहा है, सिर्फ निगेटिव दिखाया जा रहा है। इन बीजेपी वालों को पता ना किया हुआ है। जब नीतीश कुमार गलती का क्षमा मांग लिए तो इस पर चर्चा क्या करनी है? गलतियां सबसे होती है, अगर गलती नहीं होगी आपसे तो भगवान है। लेकिन सोचने वाली बात है कि अगर हम इस्तीफा दे देते हैं, यानी नीतीश कुमार इस्तीफा दे देते हैं, तो क्या वो शब्द उनकी वापस आ जाएगी? खैर जो भी हो, नीतीश कुमार उदंड भाषा का यूज किया है, ये तो मानना पड़ेगा। लेकिन नीतीश कुमार को इस्तीफा देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, सोच कर कमेंट कीजिएगा, हम भी जाने आपकी क्या राय है।